Hello students, welcome to my nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग hospitalandclinicalpharmacy का नेक्स्ट चैप्टर, चैप्टर नंबर 7, जहां पे हम लोग पढ़ने वाले हैं hospital pharmacy के अंदर अपने कंप्यूटर्स का क्या-क्या यूज होता है। ठीक है, ऑलमोस्ट हमको काफी सारी चीजें यहाँ पता है, आप लोग को पता भी होंगी, जानते भी होंगे और लिख भी सकते हो, लेकिन कुछ यहाँ पे ऐसी टर्मिनोलॉजीज हैं, कुछ ऐसे मेन मेन हेडिंग्स हैं जो अगर दिमाग में रख लोगे तो लिखना बहुत आसान होगा। ये चैप्टर भी ऐसा है जो आप लोग इसके बारे में जानते हैं, बस एक बार ध्यान से सुन लो, खेल खत्म इस चैप्टर का। शुरुआत करें, तीन टॉपिक हैं इसके अंदर, एप्लीकेशन है, electronic health records है और कुछ सॉफ्टवेयर है जो hospital pharmacy में यूज होते हैं, उनके बारे में थोड़ी सी बेसिक इंफॉर्मेशन यहाँ लेंगे हम लोग। तो स्टार्ट करते हैं। तो एप्लीकेशन की अगर हम बात करें बेटा, तो सबको पता होगा, अगर कभी किसी हॉस्पिटल में गए होगे, ठीक है, तो आजकल क्या है, सारे जो पर्चे हैं वो कैसे होने लगे हैं, कंप्यूटर से भरने लगे हैं ना। एक कंप्यूटराइज पर्चा होता है, उसमें आपका नाम लिखा होता है, आपकी एज लिखी होती है, वेट वगैरह लिखा होता है, तमाम बातें आपकी उसमें टाइप करके प्रिंट निकाल दिया जाता है। तो प्रिस्क्रिप्शन वो पर्चा निकलता है, ठीक है। फिर उसके बाद क्या होता है, उसी पर्चे पे डॉक्टर क्या करता है, कई बार अपना प्रिस्क्रिप्शन भी लिख देता है कि क्या-क्या दवाइयां वगैरह दी जानी है। तो patient name, doctor name, drug name, quantity कितनी देनी है, prescription number, prints, label, calculate the price, discount वगैरह सब कुछ आपका एक कंप्यूटर के थ्रू प्रिंट होकर के पर्चा वो आ जाता है, ठीक है ना। तो सबसे सिंपल प्रिस्क्रिप्शन, ऑब्वियसली बात है, प्रिस्क्रिप्शन के लिए हमको इस्तेमाल करते हैं। प्रिस्क्रिप्शन रीफिलिंग, रीफिलिंग का मतलब क्या होता है भाई, ये जो डाटा आपका रिकॉर्ड हो गया है, ठीक है, जब नेक्स्ट टाइम आप लोग आते हो, मान लो कोई डाटा आपका मिस था, है ना, कोई डाटा आप उसमें भूल गए थे, तो वो वापस से रिफिल किया जा सकता है। Pharmacist enter data regarding the prescription, prescription के रिगार्डिंग कोई डाटा, अ, एंटर कर सकता है। इफ डाटा नॉट अवेलेबल, अगर डाटा अवेलेबल नहीं है, to avoid any warning message, ठीक है ना। अगर कोई डाटा नहीं होता है तो सॉफ्टवेयर क्या कहता है, वार्निंग मैसेज देता है कि ये डाटा रह गया है, इसको फिल कीजिए। Appear if the prescription is out of data, अगर प्रिस्क्रिप्शन जो है उसमें मान लो 8-10 कॉलम है, हर एक कॉलम मैंडेटरी है, आपका बीपी कितना, शुगर कितना, पास्ट में हिस्ट्री वगैरह पूरा डाटा रिकॉर्ड होता है उसके अंदर। कोई डाटा अगर आपका मिस रहता है तो उसको रिफिल कर सकता है, ठीक है, दोबारा से भर सकता है। नाउ ई प्रिस्क्रिप्शन, आजकल ये बड़ा प्रचलन में है बड़े बड़े हॉस्पिटल में। होता क्या है, आपका नंबर लग जाएगा, ठीक है, आप डॉक्टर बुलाएगा आपको, पर्चा आपका जो होता है डॉक्टर आपको डायग्नोज करता है, डॉक्टर अपने कंप्यूटर पे टाइप मारता है क्या क्या आपको दवाइयां दी जानी है और एंटर मार देता है। वो पर्चा सीधा पहुंच जाता है pharmacy में, उसी हॉस्पिटल की pharmacy में। आप जाते हो सीधा pharmacy में, अपना नंबर बता देते हो कि मेरा ये नंबर है, नाम है, जो भी है, वो पर्चा प्रिंट आउट होकर के फिर आपको सारी दवाइयां दे दी जाती है।
That is e prescription, electronic. यहां पर आप क्या हुआ कि जो आपको स्टार्टिंग में कोई पर्चा नहीं दिया जाएगा, लास्ट में जब दवाइयां वगैरह मिलेंगी तब आपको दे दिया जाएगा। तो e prescription are computer generated prescription created by the health care provider, ठीक है, जो हेल्थ केयर प्रोवाइडर डॉक्टर वगैरह उसे क्रिएट करते हैं and sent directly to the pharmacy, और pharmacy में डायरेक्ट सेंड कर दिए जाते हैं। E prescription are sent electronically through a private secure and closed network, है ना, जो ई लेन या लैन वगैरह जो होता है, जो पूरे अपने ही ऑफिस में रहता है, उसके थ्रू क्या कर दिया जाता है, सेंड कर दिया जाता है। तो through a private secure and closed network, ये जो सिक्योर नेटवर्क की बात हो रही है, this is the लैन जो अपना ऑफिस का ऑफिस में होता है ना, कोई भी डाटा इधर से उधर आप भेज सकते हैं एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में, उसकी बात हो रही है। क्या फायदे हैं ई प्रिस्क्रिप्शन के? प्रोसेस फास्ट हो जाती है। अब ये नहीं है कि पर्चा लेके आएंगे फिर वहां जाएंगे लाइन लगाएंगे, सीधा पर्चा चला गया। जब तक आप pharmacy पहुंचोगे, मान लो थोड़ा सा pharmacy, अ, नीचे ग्राउंड फ्लोर पे होती है जनरली, आप ऊपर के फ्लोर में दिखा के आ रहे हो, तब तक आपकी मेडिसिन निकल के बाहर आ जाती है, फास्ट हो जाता है काम। Your prescription arrive at your pharmacy before you leave your doctor office. आप डॉक्टर वहां से जैसे निकलते हो उससे पहले आपका प्रिस्क्रिप्शन <coughs> pharmacy में पहुंच गया है। कन्वीनियंट, काफी आसान हो जाता है। You don't, you don't have to make that extra trip to drop off your prescription at the pharmacy. अब आपको एक्स्ट्रा नहीं जाना है कि आप पहले वहां जाएंगे, पर्चा देंगे, फिर आपकी दवाइयां निकलेंगी, वो बच गए आप। लेजिबल, लेजिबल मतलब डॉक्टर अपने हैंडराइटिंग में तो लिखता नहीं है, टाइप करता है, उससे क्या है, टाइपिंग से सारी दवाइयां क्लियर कट लिख के आती हैं, तो लेजिबल हो गया। There is no handwriting for the pharmacist to interpret, यहां पर कोई भी हैंडराइटिंग को पढ़ने की जरूरत नहीं रहेगी फार्मासिस्ट के लिए। Now economical, makes it easier for the pharmacist and also for your doctor to prescribe the most cost effective medication based on the patient insurance coverage. Patient का अगर कोई इंश्योरेंस होता है तो उसके अकॉर्डिंग है ना इकोनॉमिकल, उसको कितनी कॉस्टली मेडिसिन या किस कौन सी मेडिसिन दी जाएगी, क्योंकि एक ही सॉल्ट की कई सारी ब्रांड्स की अलग-अलग मेडिसिन आती हैं जो कुछ बहुत ज़्यादा कॉस्टली होती हैं, कुछ लेस कॉस्टली होती हैं, तो उसके अकॉर्डिंग हम लोग क्या कर सकते हैं, दवाइयां प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। ठीक है, प्रिस्क्रिप्शन प्रोसेसिंग, अब जब प्रिस्क्रिप्शन आया उसे प्रोसेस करना है। प्रोसेस का मतलब क्या हो गया, prescription processing is invariably, invariably मतलब होता है बिना किसी गलती के, बिना कोई अंतर के, one of the main activities going on within a pharmacy, invariably, उसमें कोई भी गलती गुंजाइश नहीं है, है ना। प्रिस्क्रिप्शन आता है, फार्मासिस्ट पढ़ता है, प्रोसेस करता है, उसको क्या क्या डॉक्टर ने लिखा है और क्या मेरे को देना है पेशेंट को, ठीक है, on a day to day basis. And computers are used to make this process more reliable and efficient. और कंप्यूटर का हम आजकल इसका इस्तेमाल करने लगे हैं, ठीक है ना। सीधा पर्चा आया है तो उसमें जो चीजें लिखी रहती हैं कंप्यूटर की हेल्प से फटाफट क्या चीज करते हैं, चीजों को जो प्रोसेस करने में जो प्रिस्क्रिप्शन आया उसको प्रोसेस किया जाता है और दवाइयों को निकालने में हेल्प की जाती है। Both the customers, customer service side, मतलब जो कस्टमर को सर्विस देनी है of the pharmacy operation and the dispensing aspect.
और जो डिस्पेंसिंग एस्पेक्ट है, कस्टमर को दवाई दी जानी है, ठीक है, are carry out through the use of computing system, यानी कि customer service side of the pharmacy operation, ठीक है ना, मतलब सारी चीजें आपका बिलिंग वगैरह रहेगा, कंप्यूटर से जनरेट रहेगा, और डिस्पेंसिंग एस्पेक्ट, ये सारा का सारा क्या है आपका कंप्यूटर के थ्रू किया जा रहा है। ओवरऑल सारी बातें घूम फिर के वही हो रही है, प्रिस्क्रिप्शन के अलग अलग पार्ट्स हैं, उसको हम लोग कंप्यूटर के रेफरेंस में रिप्रेजेंट कर रहे हैं। यहाँ पर patient counselling, pharmacist can print counselling handout, handout मतलब पर्चा, जो काउंसलिंग हुई है, डॉक्टर ने कुछ बातें लिखी हैं, उसको क्या कर सकता है, प्रिंट करके पेशेंट को दे सकता है। प्रिस्क्रिप्शन लेबल एंड इनवॉइस वगैरह को भी प्रिंट करके पेशेंट को दे सकता है। Also handout contains any information the patient might need to know regarding precautions और side effect of the medication. वो जो हैंडआउट दिया गया है, पर्चा दिया गया है निकाल करके, उसके अंदर कोई भी ऐसी इंफॉर्मेशन हो सकती है जो पेशेंट को जाननी है, नीड टू नो, ठीक है, regarding the side effect of the, या कोई प्रिकॉशंस वगैरह है साइड इफेक्ट है मेडिकेशन के, वो उस पर्चे पे लिख करके उसको दिया जा सकता है। यानी कि पेशेंट की जो काउंसलिंग की जा रही है, अल्टीमेटली काउंसलिंग करके पर्चा दे दिया, कंप्यूटर से दे दिया, हाथ से लिख के नहीं दिया, तो सारी चीजें कंप्यूटर से हो रही हैं। हर एक स्टेप को हमें कंप्यूटर से जोड़ देना है बस। पेशेंट प्रोफाइल, ठीक है, pharmacist can update patient profile whenever a new prescription is filled. मान लो आया पर छह महीने बाद लगातार इलाज चल रहा है, छह महीने बाद आया, सात महीने बाद आया, उससे कुछ वजन चेंज हुआ है, बीपी चेंज हुआ है, उससे कोई डिजीज चेंज हुई है, तो उसको वो क्या कर सकता है, पेशेंट के प्रोफाइल में अपडेट कर सकता है। Also if the patient might have any symptoms like allergy, it should be added to the patient profile. और मान लो समय के साथ कोई एलर्जी वगैरह हो गई है उसको, तो वो पेशेंट के प्रोफाइल में ऐड कर सकता है। तो इस तरीके से पूरी पेशेंट की प्रोफाइल तैयार हो जाती है। ड्रग ड्रग इंटरेक्शन सबको पता है, तो मैंने क्या कहा, ये सारे काम हम लोग कंप्यूटर से करने जा रहे हैं, यानी कि ये जो मेन मेन हेडिंग्स अगर आप लोग दिमाग में रख लेते हैं और इसको सिर्फ कंप्यूटर से जोड़ के लिख देना है, काम हो जाएगा, ठीक है ना। तो the pharmacist must check the patient's profile and prescription to determine if there is interaction. जब आप पर्चे में लिखते हैं ना, तो वहां पे कॉलम वगैरह रहते हैं, वो चेक कर लेता है कोई खास ड्रग इंटरेक्शन, एलर्जीज वगैरह ऐसा कोई मेंशन तो नहीं है उसके प्रिस्क्रिप्शन में। वो कंप्यूटर खटाक से निकाल के दे देता है कि हाँ ऐसा ड्रग कॉलम रहता है, उसे इंडिकेट कर देगा कि डेंजर जैसा कुछ भी वार्निंग जैसा रहेगा कि हाँ ड्रग इंटरेक्शन है पेशेंट के साथ। Information, access to the web, अब क्या हो गया है, आप कंप्यूटर बैठे हो, वेब इंटरनेट आपको एक्सेस करने को मिल रहा है, ठीक है। इनहेंस्ड, बढ़ा देता है बहुत ज्यादा बड़े लेवल पे, ability of pharmacist to carry out their duties to duties to a higher standard. क्योंकि अब वेब है उसके पास, तो वो उसकी जो ड्यूटीज है, उसका जो काम है, मान लो कोई चीज उसे जाननी है, समझनी है, ड्रग के बारे में जानना है, तो खटाक से क्या कर सकता है, टाइप करेगा और सारी इंफॉर्मेशन उस ड्रग को लेकर के निकाल लेगा। तो अपनी ड्यूटी के स्टैंडर्ड को वो बढ़ा सकता है। अब उसके पास नॉलेज की कमी नहीं है, बार बार कहीं जाने की जरूरत नहीं है, और नेट के एक्सेस से अपना नॉलेज लेवल को बढ़ा सकता है। As well as giving the pharmacy staff access to the vast store of information that is available on the internet. अब इंटरनेट पर जितना भी ज्यादा इंफॉर्मेशन है वो सारा वो एक्सेस कर सकता है। Internet connect pharmacist to their peers on global scale. Global scale पे वो अपने पीर्स, पीर्स मतलब या पीयर्स कहा जाता है, पीर्स, पीर्स मतलब साथी, कम्युनिटीज होती हैं, आपसे कनेक्ट हो सकते हैं पूरे वर्ल्ड लेवल पे। जैसे pharmacy की जो अपनी कम्युनिटी है आपसे कनेक्ट हो सकते हो, नॉलेज को शेयर कर सकते हो, नॉलेज गेन कर सकते हो, ठीक है। Database, computer database system information about the medicine and medical treatment in general are used within the pharmacist. अब डाटाबेस पूरा है, है ना, मेडिसिन को लेकर के, मेडिकल ट्रीटमेंट को लेकर के सारा डाटाबेस कंप्यूटर सिस्टम में जनरेट हो रखा है। आप एक क्लिक पे वो सारी इंफॉर्मेशन वहां से क्या कर सकते हो, निकाल सकते हो। तो पूरा डाटाबेस है किसके रिगार्डिंग में, about medicine and medical treatment, वो सारा डाटाबेस वहां पे मौजूद है। उसकी हेल्प से क्या है, जो फार्मासिस्ट है अपनी कार्य क्षमता को बढ़ा सकता है, अपनी कार्य क्षमता में माहिरता ला सकता है, ठीक है ना। आगे आते हैं, computer can also play a role like, वो सारी बातें हो गई, कुछ और रोल भी प्ले करता है। To detect item which have reached minimum order level, है ना, फार्मासिस्ट, pharmacy में ये काम आता है, कौन सा मिनिमम ऑर्डर पे पहुंच गया है, जानते हो ना, मिनिमम ऑर्डर लेवल पढ़ चुके हैं हम लोग। To prepare list of item to be purchased and their quantity, किन आइटम्स को परचेज करना है, कितनी क्वांटिटी में परचेज करना है, उसकी ऑटोमेटिक शो होने लगता है। To prepare purchase order for vendors and to avoid duplication, ठीक है, परचेज ऑर्डर प्रिपेयर करने में हेल्प करता है, डुप्लीकेशन नहीं होने देगा। एक कॉपी बन गई पता चला फिर एक कॉपी बन गई, वो चीज नहीं होगी। To detect the infrequently purchase item for possible return और elimination from pharmacist drug supply, वो डिटेक्ट कर लेता है कि ये सारे आइटम जो इनफ्रिक्वेंटली यदा कदा परचेज किए जाते हैं, ठीक है, फॉर पॉसिबल रिटर्न और एलिमिनेशन, जिससे कि उनको क्या है, अगर समय पड़ने पर वापस किया जा सके या उनको हटाया जा सके अगर एक्सपायर वगैरह हो गई है, from pharmacist drug supply. To produce periodic summary and purchasing and inventory control statistics, सब जानते हैं हम लोग इन्वेंट्री कंट्रोल, परचेजिंग, जितनी भी समरी है, कितनी खरीदी है, क्या स्टॉक था वगैरह वगैरह, सारी पूरा इन्वेंट्री का स्टैटिस्टिक हम कंप्यूटर से क्या कर सकते हैं, प्रोड्यूस कर सकते हैं। Maintaining patient medical record, patient की पूरी मेडिकल रिकॉर्ड हम लोग जनरेट कर सकते हैं। ड्रग इंफॉर्मेशन सर्विस, <coughs> ठीक है, पूरी ड्रग इंफॉर्मेशन सर्विस उस कंप्यूटर सिस्टम में रहती है। तो इतने सारे पॉइंट्स हैं बेटा, कुछ भी लिख सकते हो। मतलब अगर एक क्वेश्चन तीन या चार नंबर में आ जाता है, सॉरी चार में तो नहीं आएगा, तीन नंबर में आएगा मैक्सिमम, तो कम से कम सात आठ पॉइंट यहाँ से देने हैं, ठीक है। पांच नंबर में आता है तो बहुत सारे पॉइंट है। अब कुछ खास खास चीजें, पेशेंट मेडिकेशन मॉनिटरिंग, पेशेंट्स की मेडिकेशन की मॉनिटरिंग की जा सकती है, जो उसे मेडिकेशन दिया जा रहा है उसे मॉनिटर किया जा सकता है। कैसे? To maximise the therapeutic action, हम चाहते हैं कि जो हम दवा दे रहे हैं उसका मैक्सिमम इफेक्ट आए किसी पेशेंट के ऊपर, ठीक है ना। तो to maximise the therapeutic action of drug and avoid any toxic effect, किसी भी टाइप का टॉक्सिक इफेक्ट नहीं आना चाहिए, साइड इफेक्ट नहीं आना चाहिए। साइड इफेक्ट अलग चीज होगी, टॉक्सिक इफेक्ट अलग चीज होगी। टॉक्सिक इफेक्ट होता है उसका पॉइजनस नेचर है ना, कोई चीज ज्यादा खा लो तो वो पॉइजन बन जाती है। Pharmacist use following application, pharmacist ये एप्लीकेशन इस्तेमाल करता है, कौन कौन सी है? Pharmacokinetic application. NONLIN is a computer used for predictive computer Nonlin is a computer used for predicting the pharmacokinetic parameters of the drug. जो नॉनलिन एक एप्लीकेशन है, ठीक है ना, इससे क्या है, हम लोग फार्माकोकाइनेटिक पैरामीटर्स, जो फार्माकोकाइनेटिक पैरामीटर्स होते हैं, ओके, तो फार्माकोकाइनेटिक पैरामीटर्स यूज किए जाते हैं नॉनलिन जो कंप्यूटर हमारी एप्लीकेशन है उसके द्वारा, और पूरे फार्माकोकाइनेटिक पैरामीटर्स को यूज करते हुए डोजिंग पैटर्न डिसाइड किए जाते हैं, ठीक है ना, कि किसी पेशेंट के लिए क्या डोजिंग पैटर्न होने चाहिए so that the drug level is kept within the therapeutic range, है ना। थेरेपेटिक रेंज क्या है? वो रेंज की जिसके नीचे दवा असर नहीं करेगी और जिसके ऊपर दवा टॉक्सिक हो जाती है। तो इसलिए यहाँ वर्ड आया था एक, क्या है, टॉक्सिक, ठीक है ना, कि टॉक्सिक इफेक्ट हमारा उसको रोकना है। तो एक रेंज है जिसके नीचे दवा का असर समझ में नहीं आएगा, एक रेंज के बाद दवा टॉक्सिक हो जाती है। वो जो रेंज है that is called therapeutic range, उसके बीच में दवा रहे उसको हम लोग डिसाइड करते हैं इस नॉनलिन कंप्यूटर एप्लीकेशन की हेल्प से। एक दूसरा एप्लीकेशन है बड़ा अच्छा, मेडिफोर के नाम से है, नॉन फार्माकोकाइनेटिक एप्लीकेशन। यहाँ पे हम लोग जो नॉन फार्माकोकाइनेटिक चीजें हैं उसको डिसाइड करते हैं, जैसे कि for screening the drug interaction, यानी कि एक तरह से उसका डायनेमिक हो गया, फार्माकोडायनेमिक एक्टिविटीज हो गई, या ड्रग इंटरेक्शन, दो ड्रग्स आपस में उनका आपस में क्या इंटरेक्शन है। तो Medifor monitoring and evolution of drug interaction by pharmacy oriented reporting, तो उसका फुल फॉर्म है, याद कर लेना इसका। And PAD, pharmacy automated drug interaction screening are the computer program used. ये दो प्रोग्राम है जो कि नॉन फार्माकोकाइनेटिक है, यानी कि हम कह सकते हैं स्पेशली ड्रग इंटरेक्शन को रोकने के लिए हम इनका इस्तेमाल करते हैं कि जो दो दवाइयां दी जा रही हैं उनका आपस में कोई इंटरेक्शन तो नहीं है। क्लियर है? नेक्स्ट देखें तो नेक्स्ट है हमारे पास drug information data storage retrieval. Retrieval मतलब होता है कोई चीज जो हम स्टोर कर देते हैं, जैसे मान लो नेट पे कोई चीज स्टोर है और हम लोग सर्च कर रहे हैं उसे, उसे वहां से निकाल के लेके आ रहे हैं, that is called retrieval, ठीक है ना, खोज करके निकाल के बाहर लाना। हमने कहीं पर कोई डाटा रखा हुआ है उसको निकाल के बाहर लेके आना, that is called retrieval. तो हम लोग इंफॉर्मेशन और डाटा को स्टोर कर रहे हैं और रिट्राइव कर रहे हैं, ये किसकी हेल्प से हो पाता है? कंप्यूटर की हेल्प से हो पा रहा। अब फार्मासिस्ट सर्चेस, सर्च कर रहा है for complete drug information to clear queries. वो पूरा जो ड्रग इंफॉर्मेशन है नेट पे अवेलेबल है उसको सर्च करता है टू क्लियर क्वेरीज। क्वेरीज मतलब जो भी इंक्वायरीज है, जो भी शंकाएं हैं, उनको क्लियर करने के लिए regarding pharmacology, drug interaction, adverse drug reaction, toxicology etcetera with the help of computer. Even pharmacist जो है वो कंप्यूटर की हेल्प से अपनी क्वेरीज को भी दूर करते हैं।
National library for medicine created MEDLARS, ठीक है, जो नेशनल लाइब्रेरी है मेडिसिन की, उसने एक एप्लीकेशन एक तरह से लॉन्च कर रखी है, MEDLAR, medical literature analysis and retrieval system in 1964। Then in 1971 a fast working system named Medline, MEDLARS online was introduced. तो ये सब क्या है, इनकी हेल्प से ये सारी चीजों को, इन सब चीजों के ऊपर फार्मासिस्ट डाटा कलेक्ट करता है और सारी चीजों को गेन करता है, नॉलेज प्राप्त करता है। तो कहीं ना कहीं आ, कंप्यूटर की एप्लीकेशन ही एप्लीकेशन से पूरा बहुत तरीके से उसका यूज होता है एप्लीके-, आ, उसका कंप्यूटर का। तो बहुत सारी चीजें मन से बना के भी लिख सकते हो, ठीक है, और कुछ पॉइंट पढ़ ले जाओगे तो लिखना आसान हो जाएगा। क्लियर है? ओके, नेक्स्ट आते हैं हम लोग electronic health record. तो क्या है ये electronic health record, आओ देखें फटाफट। An electronic health record is a digital version of patient's paper chart. Simple सी कहानी है। डिजिटल वर्जन मतलब हम लोग जो अब तक काम पेपर पे करते थे, पेशेंट का, पेशेंट की सारी इंफॉर्मेशन वो अब किस पे रहेगी, एक सॉफ्टवेयर पे रहेगी, ठीक है। सॉफ्टवेयर उसका नाम वगैरह सारी चीजें उसमें रहेंगी। मान लो फार्मासिस्ट है, इवन मान लो सपोज कोई डॉक्टर है, किसी पेशेंट के पास आया, उसका क्या इन्फॉर्मेशन, मोबाइल खोलेगा अपना या टैबलेट है उसका वो खोलेगा, खटाक से देख लेगा, अच्छा ये पेशेंट है, नाम डालेगा उसका या उसकी जो आईडी होती है वो डालेगा, पूरी इन्फॉर्मेशन सामने आ जाएगी, एक एक चीज, कौन सी दवाइयां दी जा रही हैं, किस टाइम पे दी जा रही है, क्या इंटरेक्शन है वगैरह वगैरह, सारी चीजें उसमें आ जाती हैं। तो पेपर वर्जन, जो पेपर चार्ट होता है उसी का डिजिटल वर्जन है। डिजिटल मतलब इलेक्ट्रॉनिक वर्जन हो गया, ठीक है ना। तो electronic health record is a digital version of patients paper chart. Patients का पेपर चार्ट जो होता था पेशेंट को लेकर के, अब वो डिजिटल वर्जन में कन्वर्ट हो गया है। EHR are real time patient centre record. Real time, real time मतलब ऑनलाइन रहता है, हर समय अवेलेबल है, ठीक है। Real time patient centre record that make information available instantly. जो इंफॉर्मेशन है पेशेंट के बारे में इंस्टेंटली आप कहीं पे भी बैठे हो, सबको अवेलेबल नहीं होता है। पेशेंट देख सकता है अपनी इंफॉर्मेशन खुद, डॉक्टर और फार्मासिस्ट दो चार लोग ही ऑथराइज होते हैं उसको देखने के लिए, ठीक है। इंस्टेंटली तुरंत and securely to authorised user, वो सारी इंफॉर्मेशन जो ऑथराइज्ड यूजर है कभी भी किसी भी समय इंस्टेंटली उसको देख सकते हैं। Okay, EHR contains a patient's medical history. EHR के अंदर क्या होगा, पेशेंट की मेडिकल हिस्ट्री, उसकी डायग्नोसिस, मेडिकेशन, ट्रीटमेंट प्लान क्या है, इम्यूनाइजेशन डेट्स क्या क्या, कब कब हुआ है, एलर्जीज क्या है, रेडियोलॉजी इमेजेस वगैरह, लेबोरेटरी एंड टेस्ट रिजल्ट, सारी इंफॉर्मेशन उसमें अवेलेबल रहती है, ठीक है। One of the key feature of the EHR is that health information can be created and managed by authorized providers in a digital format capable of being shared with the other providers across more than one healthcare organization. सबसे अच्छा बेनिफिट इसका यही है, ठीक है। हमने क्या किया, ये सारी इंफॉर्मेशन क्रिएट हो रखी है। अब डॉक्टर सलाह मशवरा करना चाहता है, वो किसी दूसरी हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन में क्या करेगा, शेयर करेगा उससे, उससे अपना पूछेगा कि ये सारा रिकॉर्ड देखिए आप, फिर उससे क्या डिस्कशन कर सकता है कि ऐसा ऐसा केस पेशेंट है, क्या हो, हो सकता है वगैरह वगैरह। तो इसका की फीचर क्या है? EHR is the health information can be created and managed by authorised providers in the digital format, यानी कि इसको क्रिएट किया जा सकता है और मैनेज किया, किया जा सकता है ऑथराइज्ड प्रोवाइडर के द्वारा डिजिटल फॉर्मेट में, and capable of being shared, इसको शेयर किया जा सकता है with other providers across more than one health care organisation. जहां जहां ईएचआर यूज हो रहा है, ठीक है, वहां पे हम इसको शेयर करके पेशेंट्स के बारे में और इंफॉर्मेशन, मतलब उसको लेकर के और चीजें क्या कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और मोर इन्फॉर्मेशन। एक बार होता है ना कई बार कि उसी, अ, कैटेगरी के डॉक्टर्स ऑल ओवर इंडिया में है, हमने, अ, डाटा शेयर किया और वो सारा वहां से उनका क्या ले लिया, उनके व्यूज जाने कि अच्छा हाँ ऐसा ऐसा ये कंडीशन बेटर है या ये दवाइयाँ बेटर है, और फिर वो ट्रीटमेंट चालू कर दिया। EHR are built to share information with other healthcare providers and organizations such as laboratory, ठीक है। तो EHR are built, EHR को इस तरह से बनाया गया है कि हम उस जो इंफॉर्मेशन है वो दूसरों के साथ शेयर कर सकते हैं। किसके साथ? लेबोरेटरी है, स्पेशलिस्ट है, मेडिकल इमेजिंग फैसिलिटीज है, ठीक है, उसको देंगे तो वहां से क्या हमको वो अपना जो वहां पे स्पेशलिस्ट बैठते हैं वो उसको लेकर के अपने व्यूज देते हैं, जिससे कि जो एक डॉक्टर होता है पेशेंट का वो सबसे बेस्ट मेडिसिन प्रोवाइड कर सकता है पेशेंट के लिए। Pharmacies, emergency facilities, school and work place clinics. अगर इमरजेंसी है, मान लो कोई बच्चा है तो स्कूल वगैरह में उसको ट्रांसफर करके बताया, बताया जा सकता है कि भाई देख लो इसकी ये कंडीशन है, क्या करना है। So they can contain information from all clinician involve in a patient care. या, यानी कि क्या हो गया, ऑल क्लिनिशियन, यानी कि जहां जहां पे ईएचआर है और जहां जहां पे उसका ट्रीटमेंट चल रहा है, तो हर बारी पेपर लेके जाने की जरूरत नहीं है, अपना नंबर बोलो, वहां पे उसको खोलेगा और आपको देखेगा और उसके हिसाब से फिर आपका ट्रीटमेंट, आप जहां कहीं पे भी हैं उसके अकॉर्डिंग आपका ट्रीटमेंट रहेगा, ठीक है। तो an electronic health record contain patient health information such as administrative and billing data रहेगा, पेशेंट की डेमोग्राफी रहेगी, progress notes, vital signs, medical history, diagnosis, medication, immunization date, allergies, radiology images, lab and test result, सारी इंफॉर्मेशन वहां पे अवेलेबल रहती है। एडवांटेज क्या है इसके, ठीक है ना। तो ईएचआर क्या होता है यहाँ पे हमने सब जाना, समझ में आई क्या ईएचआर क्या होता है, इसको मन से बना के भी लिख सकते हो। सीधी बात है, पर्चे में जो चीजें रहती हैं वो सारी चीजें इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में हो गई हैं, डिजिटल फॉर्म में हो गई हैं। एडवांटेज क्या है? Providing accurate, up to date and complete information about patients at point of care. Accurate एकदम एग्जैक्ट, अप टू डेट, एकदम जो, जो भी चीज होती है अपडेट हो जाती है कि हाँ पेशेंट को ये दवाई रिएक्ट कर रही है, अब ये दवाइयां चलने लगी, हर चीज अपडेट चल रही है एंड कंप्लीट इंफॉर्मेशन होती है। <coughs> हर बार ये पर्चे लेके जाना, कई बार ऐसा पेशेंट गया डॉक्टर के पास, हम तो पर्चा भूल ही आए, अब डॉक्टर परेशान, पर्चे में क्या लिखा था, क्या डायग्नोज लिखा था और क्या ट्रीटमेंट चला रहे थे हम, वो याद नहीं है। तो सारी इंफॉर्मेशन रहती है वहां पे about patients at point of care, जिस पॉइंट पे केयर है, मतलब जिस पॉइंट पे गया है अपने आप को पेशेंट दिखाने के लिए, तुरंत डालेगा डॉक्टर और वो निकल के सामने आ जाता है।
Enabling quick access to patients record, patients के रिकॉर्ड को क्विक एक्सेस मिल जाता है, क्या उसका जो रिकॉर्ड है उसको तुरंत डॉक्टर देख सकता है। For more coordinated and efficient care, है ना, इससे कोऑर्डिनेटेड और एफिशिएंट केयर, जो पेशेंट केयर है वो अच्छा हो जाता है काफी। Securely sharing electronic information with patients and other clinician, share किया जा सकता है उसको पेशेंट के साथ और दूसरे क्लिनिशियंस के साथ, जिससे कि हम लोग पेशेंट केयर को बढ़ा सकें। Helping providers more effectively diagnose patients, reduce medical error and provide safer care. और क्या हो रहा है, डायग्नोज, ठीक है, जो पेशेंट का डायग्नोज है वो इफेक्टिवली हो सकता है क्योंकि हम लोग उसको कई जगह शेयर कर सकते हैं। Reduce medical error, medical error में रिड्यूस हो जाता है क्योंकि सारी इन्फॉर्मेशन एक साथ है और उसमें सॉफ्टवेयर रहता है, कोई चीज़ गड़बड़ होगी तो वो उसको मैसेज थ्रू बताएगा कि ये चीज़ प्रॉब्लमेटिक है, ठीक है। And provide safer care, patient का जो केयर है वो काफी हद तक सेफ हो जाता है, जो नॉर्मली जो पर्चों पर लिखने की वजह से कई बार गलतियां होती है वो गलतियां नहीं होती हैं। Improving patient and provider interaction and communication as well as health care convenience, ठीक है ना, पेशेंट्स एंड प्रोवाइडर का इंटरेक्शन और कम्युनिकेशन काफी बढ़ जाता है as well as health care convenience, ठीक है ना। तो यानी कि ओवरऑल जो सराउंडिंग्स है, हेल्थ केयर प्रोवाइडर है, पेशेंट्स हैं, ठीक है ना, उनके बीच का जो इंटरेक्शन है, जो कम्युनिकेशन है वो काफी क्लियर रहता है, सारे पर्चे ऑल टाइम अवेलेबल रहते हैं, ठीक है, तो उनके बीच का इंटरेक्शन काफी बेटर रहता है, कम्युनिकेशन काफी सही हो जाता है, ठीक है, as well as health care convenience. तो जो पेशेंट्स की जो हेल्थ रहती है, ठीक है ना, उस पर काफी बेटर इफेक्ट आते हैं, ठीक है। Enabling safer more reliable prescribing, जो प्रिस्क्राइबिंग होती है बहुत ज्यादा सेफ हो जाती है, बहुत ज्यादा रिलायबल हो जाती है, क्योंकि सारा डाटा हमारे सामने होता है, उसके अकॉर्डिंग हम लोग अपना क्या करते हैं, ड्रग्स वगैरह को प्रिस्क्राइब करते हैं, यानी कि डॉक्टर्स वगैरह। Helping promote legible complete documentation and accurate streamline coding and billing. Promote legible and complete documentation, legible मतलब साफ सुथरा और कंप्लीट डॉक्यूमेंटेशन, उसके अंदर सारा डॉक्यूमेंटेशन मौजूद है, कंप्लीट, लेजिबल है, साफ सुथरा है, ऐसा नहीं कटिंग कटिंग हो रही है, ऐसा कुछ नहीं होता है, ठीक है, एक्यूरेट होता है, स्ट्रीमलाइन, एकदम स्मूथ होती है सारी चीजें, कोडिंग एंड बिलिंग हर एक चीज वहां पर क्या है मौजूद है और एकदम फ्लो में है, कोई चीज हौच पौच नहीं है, कटिंग वटिंग नहीं है कि इस चीज में ऐसा हो गया उसमें ऐसा हो गया, सारी चीजें सामने स्पष्ट दिखाई पड़ती हैं। Enhancing privacy and security of patient data, patient के डाटा को सिर्फ दो तीन लोग देख सकते हैं, खुद पेशेंट, डॉक्टर और फार्मासिस्ट के पास जाता है तो वो दो चार लोग ही ऑथराइज होते हैं, तो उस पर अब क्या है, पर्चा होता है तो उसको कोई भी देख सकता है, पर्चा होगा अगर तो कहीं पड़ा हुआ तो उसको कोई भी देख सकता है, तो ये डाटा भी क्या हो गया, सिक्योर हो गया, पेशेंट्स की प्रोफाइल के बारे में हर कोई नॉलेज नहीं रख पाएगा। Helping providers improve productivity and work life balance, ठीक है ना, जो प्रोडक्टिविटी होती है यानी कि जो ओवरऑल वर्क काम है हमारा, एक प्रोवाइडर जो हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स हैं, ऑर्गेनाइजेशंस हैं, वो कहीं ना कहीं इंप्रूव प्रोडक्टिविटी, प्रोडक्टिविटी का इंप्रूव करने से मतलब क्या हो गया, प्रोडक्टिविटी इंप्रूव करने का मतलब है कि हमारा ओवरऑल प्रोडक्टिविटी क्या है, पेशेंट्स का केयर वो कहीं ना कहीं इंप्रूव हो गया, और वर्क लाइफ बैलेंस, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं पेशेंट्स की प्रोडक्टिविटी और वर्क लाइफ बैलेंस क्या होता है वो इंप्रूव हो रहा है, मतलब वर्क और लाइफ क्या होती है बैलेंस रहती है, वो इंप्रूव हो जाता है। Enabling providers to improve efficiency and meet their business goals, ठीक है ना। तो घूम फिर के बातें वही आ रही है, improving providers to improve efficiency, क्षमता बढ़ जाती है, मीट देयर बिजनेस गोल, उनके बिजनेस का जो गोल है वो उन्हें प्राप्त होता है आसानी से। क्या गोल है उनका, काम साफ सुथरा हो, एरर ना हो, गलतियाँ ना हो, पेशेंट को अच्छे से अच्छी केयर मिले, तो वो उनका गोल उनको पूरा हो जाता है। Reducing cost through decrease paper work, paper work नहीं हो रहा तो कॉस्ट कहीं ना कहीं कम हो जाती है। इंप्रूव सेफ्टी, सेफ्टी बढ़ रही है। रिड्यूस डुप्लीकेशन, डुप्लीकेशन नहीं हो रहा, कोई काम की डबल डबल नहीं हो सकता, बिलिंग डबल नहीं हो रही, पर्चे डबल नहीं बन रहे, दवाइयां डबल नहीं होंगी, ठीक है। Duplication of testing and improved health, कहीं ना कहीं हेल्थ इंप्रूव हो रही है। तो घूम फिर के बेटा देखो यहाँ पर नौ दस पॉइंट है, तो इसमें तुम लोग कोई भी सिंपल सिंपल से आठ से दस पॉइंट याद कर लोगे, ठीक है। नीचे के पॉइंट कहीं ना कहीं ऊपर से तुमको मैच करते हुए लग रहे होंगे कि हाँ ये तो यहाँ पे वापस से रिपीट हो रहा है, तो कोई बात नहीं। सिंपल से सात से आठ पॉइंट, इसको अगर दिमाग से सोचोगे तो खुद से ही बना के लिख सकते हो, ठीक है ना। कि अब इसको ऐसे समझ लो कि जैसे कि जो हम पहले किताबों से पढ़ते थे, अब मोबाइल से पढ़ते हैं, तो क्या क्या फायदा हो रहे हैं। ठीक वैसे ही डॉक्टर पहले पर्चा बनता है, सारी चीजें हो रही है, अब उससे क्या क्या बेनिफिट हो रहे हैं। और जिन लोगों ने पर्सनल एक्सपीरियंस किया है बड़े बड़े हॉस्पिटल में जाकर के इन सब चीजों को, तो उनको तो पूरा दिमाग में सेट होगा। जिन लोगों ने पर्सनली एक्सपीरियंस नहीं किया है कि हाँ ऐसा ऐसी चीजें होती हैं करके, तो उनको थोड़ा सा याद करना पड़ेगा। अदरवाइज ये ठीक वैसा ही है कि हम लोग अभी तक किताबें खरीदते थे, पढ़ते थे, और अब क्या है, सब मोबाइल से पढ़ ले रहे हैं। क्लियर है? तो ईएचआर और कुछ नहीं है, उसका डिजिटल फॉर्मेट है, ठीक है। electronic health record, सब कुछ कहां आ गया है, कंप्यूटर पे आ गया है। सब कुछ कहां आ गया है, कंप्यूटर पे आ गया है, ठीक है, सारी चीजें। चलें आगे। Okay, software used in hospital pharmacy. अब बेटा hospital pharmacy में बहुत सारे सॉफ्टवेयर इस्तेमाल होते हैं, ठीक है। तो उनमें से कोई भी गिने चुने तीन चार तुम लोग समझ लेना, उसके बारे में थोड़ा बहुत लिख देना, अदरवाइज यहाँ पे मैं काफी सारे डिस्कस करने जा रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है ना। अब जैसे ईएचआर, इसको तो हमने डिस्कस किया ही अभी, electronic health record सॉफ्टवेयर, ठीक है ना। तो इसको तुम लोग कैसे लिखने का तरीका क्या रहेगा, EHR software is a health information technology solution, ठीक है, ये एक हेल्थ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सॉल्यूशन है, used by health care provider. जो लोग हेल्थ केयर प्रोवाइडर होते हैं, यानी कि हॉस्पिटल्स वगैरह हैं, डॉक्टर्स वगैरह हैं, उनके द्वारा यूज किया जाता है to record all patient health records. Patients की सारी हेल्थ रिकॉर्ड्स यहां पर रिकॉर्ड करके रखी जाती हैं इन डिजिटाइज्ड फॉर्म। डिजिटाइज्ड मतलब डिजिटल फॉर्मेट में, है ना, डिजिटल समझते हो ना, जो मोबाइल इलेक्ट्रॉनिक होता है। Across doctors and health care facilities, ठीक है ना, अक्रॉस मतलब डॉक्टर्स और हेल्थ केयर फैसिलिटी उनके बीच में रहता है। अब इसके फीचर देख लो क्या है, फीचर ऊपर वाले याद होंगे तो यहां लिख सकते हो।
The medical EHR software contain all patient health and treatment related data including medical history, diagnosis, medication, immunization, इसके आगे एटसेट्रा डाल सकते हो, ठीक है, आसान हो जाएगा। And treatment and more, patients, doctor and authorised people can access. Patient, doctor and authorised people, ये तीन लोग जो है एक्सेस कर सकते हैं, मतलब जो उसका डाटा है उसको देख सकते हैं EHR any time and anywhere, कहीं पे भी, जहां कहीं पे भी होंगे भाई, तो क्या है इंटरनेट होना चाहिए, खटाखट खटाखट डाला, एंटर मारा, सामने इंफॉर्मेशन आ गया हमारे पास। Which help in the proper diagnosis and treatment of existing ailment. Ailment मतलब बीमारी। इससे क्या है, आप कहीं पे भी जा रहे हैं, मतलब इस डॉक्टर को दिखाया, आप फिर कहीं और जा रहे हो, उस डॉक्टर के पास जा रहे हैं, तो आप सीधा अपना नंबर बताएंगे ये नंबर ईएचआर में पड़ा हुआ है, आप निकाल लीजिए, ठीक है। तो इससे क्या है, आप कहीं पे भी अपना डायग्नोसिस या ट्रीटमेंट करा सकते हैं। Furthermore when implemented at a large scale, EHR can help determine disease prevalence and incidence and support public health policy. ये चीज थोड़ी समझनी होगी। फर्दर मोर अगर और हम बड़े लेवल पर बात करें, when implemented at large scale, तो यहाँ पर क्या है, जितना भी इसके अंदर डाटा है वहां पे एक डाला जाएगा कि मैक्सिमम लोगों को कौन सी बीमारी चल रही है, खट एंटर मारेंगे निकल के आ जाएगा। अच्छा, ज्यादातर लोगों में मलेरिया है, तो कौन सी डिजीज प्रिवेलेंस है, ठीक है ना, ये लिखा हुआ है। Furthermore when implemented at large scale, EHR can help determine the disease prevalence. कौन सी डिजीज प्रेजेंट टाइम पे सबसे ज्यादा लोगों में मौजूद है, डिजीज का मेंशन रहती है, तो वहां पे एंटर होता है मैक्सिमम डिजीज वाला, एंटर मारेंगे तो डिजीज सबसे ज्यादा डिजीज कौन सी है, उसके बाद कौन सी है, उसका सारा डाटा निकल के आता है। And support public health policies. अब इससे क्या है, हम लोगों को आइडिया लगता है कि इस एरिया में लोगों में ज्यादा से ज्यादा प्रॉब्लम क्या आ रही है, तो ये इस तरह से कहीं ना कहीं ये हेल्प करता है, ठीक है ना। तो सॉफ्टवेयर, उसके बारे में थोड़ी सी बातें। अब hospital pharmacy के अंदर ऑब्वियसली बात है, ये सॉफ्टवेयर कहाँ pharmacy से भी लिंक होता है, कौन सा प्रिस्क्रिप्शन देना, प्रिस्क्रिप्शन जो आता है उसके हिसाब से क्या होता है, फार्मासिस्ट मेडिसिन देता है, ठीक है। Now hospital management software, these are cost effective digital solution that help resolve challenges and streamline process across the operations, administration, data management and other department of a hospital. तो बेटा देखो यहाँ पर लगभग सब में सेम बातें हैं, ठीक है। तुम्हें करना क्या है, एक एक मेन पॉइंट समझ लेना है। जैसे ईएचआर हो गया, मेन हेडिंग दिमाग में रखना है, फिर उसके अंदर तो लगभग सेम ही चीजें हैं, ठीक है। अब जैसे हॉस्पिटल मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर, तो हॉस्पिटल मैनेजमेंट का मतलब सारी चीजें आ जाएंगी, उसके अंदर लैब है, डॉक्टर्स हैं, अपॉइंटमेंट्स है, pharmacy है, pharmacy की बिलिंग है, ऑल थिंग्स, ठीक है ना। अब की फीचर की बात कर लें, ठीक है। Key features include the effective management of scheduling appointment, doctor time table, pharmacy inventory. देखो pharmacy इन्वेंट्री आ गया, तो ये मत सोचना कि हॉस्पिटल मैनेजमेंट ये हॉस्पिटल का हो गया। देखो pharmacy इन्वेंट्री आ गया तो मतलब ये hospital pharmacy में भी इंक्लूड रहेगा।
ऑपरेशन रूम अवेलेबिलिटी, कौन सा ऑपरेशन रूम अवेलेबल है या नहीं है, फूड और इन, इन पेशेंट्स एंड कैफेटेरिया, ठीक है ना, food for in patient, in patients के लिए क्या फूड की अवेलेबिलिटी है, कैफेटेरिया में क्या क्या चीज़ अवेलेबल है, क्या क्या चीज़ अवेलेबल नहीं है, other supplies and inventories etcetera, मतलब इसके अंदर सारी ही चीज़ें हैं। The software also support patient registration, administration, billing, insurance, all things, ठीक है ना, सारी चीजें हैं। तो हॉस्पिटल मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर एक हॉस्पिटल के अंदर जो चीजें हो सकती हैं वो सारी चीजें इसके अंदर अवेलेबल रहती हैं। Billing, insurance, credit card tracking and much more. Credit card नहीं, क्रेडिट ट्रैकिंग, कितना उसका बकाया वगैरह है, वो सारी चीजें, मतलब उस हॉस्पिटल के अंदर जि-, जहां जहां पर भी चीज, जैसे कैफेटेरिया है वहां पर सिस्टम होगा, उसमें सॉफ्टवेयर उसका एक लिंकअप रहेगा, ठीक है, पार्ट रहेगा कि <coughs> आपको सारा एंट्री डालनी है कि क्या क्या चीज़ अवेलेबल है, वो एंट्री सीधा मेन बड़े सॉफ्टवेयर में जाता है। फिर जो मेन एडमिनिस्ट्रेटर होता है वो सब चेक करता रहता है कहाँ पे क्या कमियां हैं, ठीक है। अर्जेंट केयर है, अर्जेंट केयर तुरंत चाहिए हमें, ठीक है ना। With the rise in smartphone, है ना, जैसे जैसे स्मार्टफोन आज से आठ दस साल हो गए, ठीक है, स्मार्टफोन एकदम से बढ़ गए बहुत सारा, ठीक है, तो अब आठ आठ दस दस हजार में स्मार्टफोन है, तो जैसे जैसे राइज हुआ है ये the demand of for urgent care app, क्योंकि अब मोबाइल हर किसी के पास है, एक एप्लीकेशन बना दो, क्लिक करो कि हाँ भाई इमरजेंसी है, खटाक से एंबुलेंस आएगी, ठीक है। तो demand for urgent care app have increase, कि एक ऐप ऐसा होना चाहिए जहां पे क्लिक करने पर ये इंडिकेशन जाए कि अर्जेंसी है बहुत ज्यादा। These are usually application for smartphones, ये खासकर किसके लिए, स्मार्टफोन के लिए एप्लीकेशन होती है, which help people to remotely connect with health care professional in case of emergencies, ठीक है ना। तो एंबुलेंस के साथ साथ यहाँ पर क्या है, अर्जेंसी है, तो आप दूर बैठे बैठे ही किससे, हेल्थ केयर प्रोवाइडर से या हेल्थ केयर प्रोफेशनल डॉक्टर से क्या कर सकते हो, कनेक्ट कर सकते हो। देख ही रहे हो आजकल क्या हो रहा है, आप ऑनलाइन बुकिंग करते हो, वहां से डॉक्टर ऑनलाइन आपसे बात करता है, पर्चा लिखते हैं, आपको बता देता है, आप वो मेडिसिन ले लेते हो, है ना। आजकल ये कर रहे हैं लोग, जैसे ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं आजकल, जो इंसान है वो डॉक्टर के पास जा भी नहीं रहा, वो कह रहा है मैं पाँच सौ रुपये फीस दे रहा हूँ, मैं क्यों ना मुंबई में बैठे अच्छे डॉक्टर से बात कर लूँ, उससे अपना ट्रीटमेंट करवा लूँ। हो रहा है, पता है ना तुम लोगों को ये, ठीक है। फीचर्स क्या है, इट इनेबल एसओएस कॉलिंग, इसके अंदर एक एसओएस कॉलिंग है इमरजेंसी के लिए to doctors and nurses. The patient can connect with the health care practitioner through video और वॉइस कॉलिंग। जो पेशेंट है वो कनेक्ट हो सकता है हेल्थ केयर प्रैक्टिशनर से वीडियो और वॉइस कॉलिंग से, एक्सचेंज कर सकता है information and receive clinical advice in matter of minutes, ठीक है। जो क्लिनिकल एडवाइस है मैटर ऑफ मिनट्स, मिनट्स के अंदर वो एडवाइस वहां से उनसे ले सकता है। It facilitates quick registration. Some apps have data analysis capability, they assess patient data and connect them automatically to the right doctor. तो आप दूर बैठे, आप किसी हॉस्पिटल के अंदर है, वहां से आप डायरेक्ट कनेक्ट कर सकते हैं, तो सारी फैसिलिटीज आती हैं इसके अंदर, ठीक है।
ई प्रिस्क्राइबिंग, अब ई प्रिस्क्राइबिंग वाला हम लोगों ने ऊपर देख लिया था, ठीक है। The software facilitate the generation and sending of a doctor's prescription from a health care provider to the nearest pharmacy. तो होता क्या है, डॉक्टर्स के, डॉक्टर ने अपना सारा प्रिस्क्रिप्शन लिखा और एंटर मार देगा, जिससे वो कनेक्टेड है, चाहे हॉस्पिटल में तो हॉस्पिटल की pharmacy, और आजू बाजू में कोई pharmacy है उसके तो वहाँ चली जाएगी। उसके बाद डायरेक्ट प्रिस्क्रिप्शन पेशेंट को बोल दिया जाता है कि आपका प्रिस्क्रिप्शन वहाँ पहुँच गया, वहाँ जाके आप अपनी दवाइयाँ ले लें, ठीक है। As this process does not involve hand writing, इसके अंदर हैंड राइटिंग तो होती नहीं है, टाइपिंग होती है, ठीक है। It ensures accuracy, इसलिए यहाँ पे एक्यूरेसी रहती है, पेशेंट सेफ्टी बढ़ जाती है, ट्रांसपेरेंसी बढ़ जाती है। ट्रांसपेरेंसी मतलब जो चीज़ लिखी है वही देगा, ऐसा नहीं कि लिखा कुछ है और आ, क्या कहते हैं फार्मासिस्ट दे कुछ और रहा है अपने फायदे के लिए, ऐसा नहीं होगा। Its features include electronic approval, इसमें क्या इलेक्ट्रॉनिक अप्रूवल होता है, automated alerts for adverse drug interaction, अगर दो दवाइयां लिखी हुई हैं तो मान लो दो दवाइयां लिख दी हैं तो तुरंत जांच लेगा कि इन दवाइयों का आपस में इंटरेक्शन तो नहीं है, अलर्ट दे देगा सॉफ्टवेयर, इतना अच्छा सॉफ्टवेयर है। Medication support and reminders, support रहते हैं, रिमाइंडर्स रहते हैं, उसके अंदर कोई रिमाइंडर है कि हाँ इसमें कोई रिमाइंडर लगा दिया जाता है कि ये पेशेंट के लिए प्रॉब्लम है, ठीक है ना, या ये पेशेंट को इस टाइम पे कॉल करना है, कोई चीज़ है, किसी भी चीज़ के लिए रिमाइंडर लगाया जा सकता है। अगर कोई चीज़ हमको याद दिलवानी है कि हाँ पेशेंट के लिए ये चीज़ खास है, रिमाइंडर आएगा तो पेशेंट को कॉल करके बता दिया जाएगा। पेशेंट को एजुकेशन करने की फैसिलिटी है, फॉर्मुलरी चेकिंग, फॉर्मुलरी जो पूरा सिस्टम, जो फॉर्मुलरी अगर कोई बन के जा रही है तो वो चेक करता है सॉफ्टवेयर और बता देता है कि वो सही है या नहीं है। क्लियर है? Now health care CRM, a customer relationship management tool, CRM customer relationship management tool, ठीक है ना, design for care providers to manage. Care provider मतलब जो हेल्थ केयर प्रोवाइडर होते हैं, ठीक है, फॉर यहाँ पे health care providers to manage and organise patient data, ठीक है ना, पेशेंट के डाटा को ये लोग मैनेज करते हैं। अब इससे क्या होगा, it assimilates patient data through multiple sources to present a rounded profile of patient including his or her activities and habits, ठीक है। अब यहां से क्या है, assimilate patient data through multiple sources. Multiple sources मतलब एक मान लो हॉस्पिटल में है तो डॉक्टर हुआ या फिर जो सीआरएम वाले होते हैं वो सारी इंफॉर्मेशन जहां जहां पेशेंट्स की होती हैं, डॉक्टर के पास, फार्मासिस्ट के पास, लैब में, जहां कहीं पे भी हो, सारी इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं। And then rounded profile of, then present है sources to present a rounded profile of patient including his her activities and habits. और उसके बाद उसके पास क्या है, सारी इंफॉर्मेशन आ जाती है पेशेंट्स को लेकर के, और to present a rounded profile, और उसकी एक कंप्लीट प्रोफाइल बनके तैयार होती है, क्या खाता है, क्या पीता है, क्या एक्टिविटीज हैं, ठीक है, वो सारी चीजें लिखी होती हैं। अब ठीक है, इससे क्या है, हेल्प मिलती है कस्टमर रिलेशन मैनेजमेंट। इसमें क्या है, पेशेंट के बारे में सारी इंफॉर्मेशन हो गई है, तो अब आप बात कर सकते हैं कि देखिए सर आप ये खाते हैं, ये मत खाइए वगैरह वगैरह, तमाम चीज़ें इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, एक एक्टिविटी इन्वॉल्व कर सकते हैं। छोटा सा एग्जांपल दिया मैंने, बहुत बड़े लेवल पर काम होता है, खैर ये ठीक है। Features, its features include centralise storage of patient information, patient की इंफॉर्मेशन स्टोर होती है, self help and out patient service भी होती है, सेल्फ हेल्प और आउट पेशेंट, जो ओपीडी वाले पेशेंट आ रहे हैं उनकी भी सर्विस यहाँ पे अवेलेबल है। Registration, appointment, billing as well as medical facility profiling, streamlining of operations to ensure optimum utilization of human resources, ठीक है ना। Streamlining of operations, streamlining of operations का मतलब क्या है, सारा जो काम है किसको काम प्रॉपरली बांटा जाता है, जिसे हम कहते हैं एसओपी टाइप समझ सकते हैं, ठीक है। जिससे क्या होता है, जो हमारे पास ह्यूमन रिसोर्सेस हैं, यानी कि जो हमारे पास वर्कर्स हैं, वो क्या है, उनसे अच्छे सबसे बेस्ट काम लिया। अब मान लो हौच पौच हो जाएगा, एक काम को दो लोग कर रहे हैं जबकि एक इंसान को वहाँ होना चाहिए था, तो क्या एक काम रुक जाएगा, एक काम हो जाएगा, ये सब चीजें नहीं होंगी, बेस्ट है ना, optimum utilization of human resources. तो बेटा घूम फिर के कहानी ये है, थोड़ी बहुत एक आध बातें सब में अलग अलग है, अदरवाइज जो ये सॉफ्टवेयर है इनका एक ही पर्पस है, ठीक है। हॉस्पिटल के अंदर जितनी भी चीजें होती हैं उनकी एक लिस्ट बना लो, ठीक है, उसको पहले लिख दो कि ये सारी फैसिलिटीज की जाती हैं, सॉफ्टवेयर के नाम लिख दो, हेल्थ केयर सीआरएम, ई, जो ऊपर था ई एच आर, ठीक है, देन प्रैक्टिस मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर, तो ये सारे सॉफ्टवेयर के नाम लिख करके सबका ऑलमोस्ट सेम ही है, थोड़ा बहुत अलग अलग होता है, जैसे रजिस्ट्रेशन हो गया, अपॉइंटमेंट, बिलिंग, ये सब क्या कॉमन है सबके अंदर। Practice management software, the digital application helps in managing daily operations in clinic और हेल्थ केयर फैसिलिटी, ठीक है ना, जो डेली की डेली के ऑपरेशंस होते हैं इन अ क्लिनिक और हेल्थ केयर फैसिलिटी, उनको मैनेज करता है ये। फीचर्स क्या है, some key features include scanning and digitization of insurance cards, insurance cards को स्कैन करना, and other documents, processing of insurance claims. तो देखो यहाँ पर प्रैक्टिस मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर, यहाँ पर मेनली फोकस कहाँ हो रहा है, इंश्योरेंस के ऊपर हो रहा है, ठीक है ना भाई, इंश्योरेंस देखना जरूरी है। Verification of eligibility, fraud prevention reporting, mass billing, tracking balances of patients, patient का कोई बैलेंस बच गया उसको ट्रैक करना, ठीक है ना, फ्रॉड, कोई इंश्योरेंस वगैरह का फ्रॉड तो नहीं चल रहा है। ऑटोमेटेड क्लेम सबमिशन, जो क्लेम है अगर इंश्योरेंस का तो ऑटोमेटिकली वो क्लेम सेटल हो जाए, ठीक है ना। रिकॉन्सिलेशन एंड मोर, तो बहुत सारी चीजें हैं। तो यहाँ पर अब पीएमएस सॉफ्टवेयर यहाँ पर मेनली क्या लिख दोगे, इंश्योरेंस, इंश्योरेंस से लेकर के बातें लिखनी है यहाँ पर, ठीक है, तो ये सब hospital pharmacy में इस्तेमाल होते हैं। Now lab information management system, तो ये कौन सी हो जाएंगी, लैब वाली हो जाएंगी। The LIMS system help diagnostic lab to manage data recorded and ये जो डाटा होता है उसको रिकॉर्ड करता है, मैनेज करता है, and produced in a produce in a lab, it integrate lab operations and extend better stakeholder experience. ठीक है ना, लैब के अंदर जितनी भी एक्टिविटीज हैं उनको मैनेज करता है and extend better, better stakeholder experience. Stakeholder मतलब जो जो लैब, लैब से कौन जुड़ा हुआ है, फार्मासिस्ट जुड़े हुए हैं, डॉक्टर जुड़े हुए हैं, ठीक है, इन सबको आपस में कनेक्ट करता है, इससे कि प्रॉपर उनके साथ जो तालमेल है वो प्रॉपर हो सके, क्योंकि लैब की इंफॉर्मेशन के बेस पर ही बहुत सारी चीजें पेशेंट्स के लिए की जाती हैं। फीचर क्या, LIMS is helpful in sample management and record all information related to patient data. Obviously बात है, किसका ब्लड सैंपल आया है, किसका एक्सरे आया है, वो सब सारा डाटा उसके अंदर रहेगा। The journey of sample from, uh, centre to lab, ठीक है ना, सारा डाटा रहता है, सैंपल की जर्नी सेंटर जहां से लिया गया है लैब तक आने तक की। It also supports work flow management, SOP implementation, ठीक है, ये सपोर्ट करता है वर्क फ्लो, यानी कि वही काम, वर्क फ्लो मैनेजमेंट है, किसको क्या काम दिया जा रहा है लैब के अंदर। छोटी छोटी लैब की बात नहीं हो रही है, बड़ी लैब की बात हो रही है। एसओपी मैनेजमेंट है ना, स्टैंडर्ड ऑपरेशन प्रोसीजर क्या रहेगा एक लैब के अंदर, कंप्लायंस एंड रेगुलेटरी एडहेरेंस, ये सारी चीजें भी यहाँ पर मौजूद रहती हैं। Then billing software, देखो इस बिलिंग की तो हर जगह जरूरत रहती है। बिलिंग सॉफ्टवेयर क्या करेगा, a health care facility generates thousands of bills across various departments, है ना, एक बड़ा हॉस्पिटल होगा तो थाउजेंड्स ऑफ बिल, बहुत सारे बिल्स बनते हैं। डॉक्टर को बनाने का पर्चा उसका बिल, pharmacy का उसका बिल, लैब का अलग बिल, एक्सरे का अलग बिल, सीटी स्कैन का अलग बिल, बहुत सारे बिल्स बनते हैं। And hence billing software play important role in streamlining, मतलब स्मूथ रखना, प्रॉपर फ्लो में रखना, and integrating various process and function, ठीक है। ये क्या करता है, जो बिलिंग सॉफ्टवेयर है जो हमारे काम को स्मूथ रखता है और इंटीग्रेट करता है, जोड़ता है वेरियस प्रोसेस और फंक्शंस को, आपस में जितनी प्रोसेस हो रही हैं और जो फंक्शंस हो रहे हैं बिलिंग के इधर उधर हो रहे हैं, एक ही पेशेंट के कई सारी बिलिंग हो रही है, उनको जोड़कर एक जगह लेके आता है कि हाँ इस पेशेंट ने इतनी सारी बिलिंग करी है, तमाम चीजों को जोड़ के एक जगह रखता है। फीचर क्या है, hospital billing software helps in managing patients and non patients record, उसको मैनेज करेगा पेशेंट और नॉन पेशेंट रिकॉर्ड्स को। बिल जनरेशन एंड रिकॉर्डिंग, ठीक है, बिल को जनरेट करेगा, रिकॉर्ड करके रखेगा कि किसने कितना बिल दे दिया है। शेड्यूलिंग, शेड्यूल टाइम को शेड्यूल करना है, शेड्यूल किस टाइम पे, मतलब, अ, इवन जो बिलिंग सॉफ्टवेयर है कौन आकर के बैठेगा नेक्स्ट टाइम, पूरा शेड्यूल रहता है उसके अंदर, ठीक है। Compliance, electronic submission, claim verification and most importantly ensures transparency in all financial transaction. Transparency रहती है, कोई ओवरलैपिंग नहीं होगी, डबल बार बिलिंग नहीं होगी, ठीक है। तो ये कुछ टर्म्स है जो तुमको दो चार याद कर लेने हैं वो सबके अंदर लिख देना। तो कुछ सॉफ्टवेयर हैं ये, तीन से चार या पांच अपने याद कर लोगे, ठीक है। Medical imaging software, these are diagnostic software, ठीक है। ये डायग्नोस्ट करने मेडिकल इमेजिंग वाले वो होते हैं। आजकल तुमने देखा होगा इधर एक्सरे किया और दूसरे रूम में जाके तुमको फिल्म मिल रही है, एक्सरे का सीधा डिजिटल वो हो गया और दूसरे कमरे में जाके मशीन रखी है, वहां से फिल्म मिलती है आप लोगों को और दे दिया जाता है, ठीक है। तो मेडिकल इमेजिंग सॉफ्टवेयर, तो these are the diagnostic software which help in enhancing the quality, quality को एनहेंस करना है, and analysis of imaging conducted for diagnosis such as x-ray, CT scan, MRI and others, ठीक है ना। तो अब जो ये सॉफ्टवेयर होते हैं इससे क्या है कि जो एक्सरे निकल के आ रहा है ना उससे कुछ, कुछ इन, आ, जो इंटरप्रिटेशन है वो खुद देता है अपने आप से कि हाँ ये ये प्रॉब्लम्स है, तो ये ऐसा दिख रहा है, तो ऐसे ऐसी चीजें होंगी। तो क्या है, enhancing quality and analysis, quality और एनालिसिस, एनालिसिस को इनहेंस कर रहा है, बढ़ा रहा है। Conducted for diagnosis such as x-ray, CT scan, MRI और दूसरे अलग जितने भी टाइप के हमारे पास इमेजिंग वो रहते हैं, इमेज वाले मशीन्स हैं जैसे सीटी स्कैन है, एक्सरे वगैरह है, एमआरआई वगैरह है, उनकी, उन केस में क्वालिटी और एनालिसिस को इनहेंस करता है। फीचर्स क्या है, the common feature include image registration, image register होती है वहां पे, किसकी इमेज है किस नाम से है। Segmentation, segmentation three D two D images आती हैं, विजुअलाइजेशन होते हैं, ठीक है। Recording of all imaging data, जितना भी इमेजिंग डाटा सब सारा रिकॉर्ड रहता है भविष्य के लिए। Its application also includes image fusion, identifying changes over period of time and so on. अब ये थोड़ा सा क्या है, मेडिकल टर्म हो जाएगा, तो ठीक है, हमको केवल इतना याद रख लो यहाँ पर कि इमेज का रजिस्ट्रेशन होता है, जो इमेज आज खींच गई है, मान लो एक्सरा गुम हो गया तो दो दिन बाद भी उनके पास डाटा होता है, वहां से वो निकाला जा सकता है, ठीक है। देन फार्मीज एक और सॉफ्टवेयर है अपने पास, it is complete pharmacy accounting software, is so designed as to ease the workload of medical shop professionals, ठीक है ना। तो फार्मिज जो है pharmacy अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर है, तो अकाउंटिंग से बात अब तुमको समझ में आ गई होगी। The main feature include invoicing, इसके अंदर मेनली क्या है, इनवॉइसिंग है, इन्वेंट्री एंड स्टॉक कंट्रोल है, accounting, client and vendor management है, ठीक है ना। अब ये बेटा सारे टर्म्स मैं उम्मीद कर रहा हूं तुमको पता होंगे, ठीक है। इनवॉइसिंग मतलब क्या होता है, जो बिलिंग वगैरह रहेगा, इन्वेंट्री कंट्रोल, इन्वेंट्री का मतलब समझते हो, स्टॉक कंट्रोल, स्टॉक को भी समझते हो अब तुम लोग। Accounting, client and vendor, vendor जो होता है ना जिससे खरीद रहे हैं, और क्लाइंट हमारे क्लाइंट कौन है जो हमसे खरीदार हो रहा है, ठीक है, जिससे खरीद रहे हैं जिसको बेच रहे हैं, उनका पूरा मैनेजमेंट रहता है यहाँ पर। नाउ टेलीमेडिसिन सॉफ्टवेयर, ठीक है बेटा, करवा दिए मैंने बहुत सारे, इसमें जो तुम्हें याद रह जाए वो आराम से कर लेना। टेलीमेडिसिन, टेली मतलब जैसे टेली मार्केटिंग होता है, आप दूर बैठे हुए हो, ठीक है। This software facilitate, facilitates telemedicine, which is a system of digital technologies that uses telecommunication and electronic information solution to provide clinical service to patients in remote location. तो टेली मतलब क्या हो गया, आप दूर बैठे हुए हैं, वही वाला कॉन्सेप्ट आ गया यहाँ पर जो अभी पहले हमने डिस्कस भी किया था, ठीक है। आप जैसे अर्जेंट केयर ऐप वाला जो था उसी में वही वाला सेम आ गया यहाँ पर, क्या टेलीमेडिसिन सॉफ्टवेयर। फीचर क्या है, the common feature of telemedicine software include audio visual कॉन्फ्रेंसिंग कैपेबिलिटीज, ऑडियो विजुअल आप सामने देख सकते हो, सुन सकते हो। क्लिनिकल डॉक्यूमेंटेशन जनरेशन, क्लिनिकली जो डॉक्यूमेंट होता है वो जनरेट होता है हमारा। रिमोट शेड्यूलिंग ऑफ अपॉइंटमेंट, आप जब दूर बैठे हो तो आपका अपॉइंटमेंट शेड्यूल होता है कि किस टाइम पे आपको डॉक्टर मिलेंगे। Patient history management and analysis, मतलब ओवरऑल सारी चीजें सेम है, बस एक चीज एक्स्ट्रा क्या है, आप दूर बैठ के मोबाइल से या इलेक्ट्रॉनिक मीडियम से आप फेस टू फेस बात करते हैं इससे, ठीक है। मेडिकल इक्विपमेंट मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर, जितना भी मेडिकल इक्विपमेंट है उसको मैनेजमेंट करने वाला software. This software keeps a track of all medical equipment throughout their life cycle in a hospital. एक इक्विपमेंट जो हॉस्पिटल के अंदर मौजूद है, जिस दिन से आया है और जिस दिन से उसको मान लो आठ दस साल बाद खराब हो गया, हॉस्पिटल जाएगा, सारा इन्फॉर्मेशन उसका यहाँ रिकॉर्ड रहता है, कब खराब हुआ, कब रिपेयर हुआ, क्या नया पार्ट पड़ा, एवरीथिंग, ठीक है ना। फीचर क्या है, it includes recording of installation data, ठीक है, recording of installation data, recording रहती है इसके अंदर, जो डाटा इसके अंदर इंस्टॉल होता है। Streamline of work work operations, जो वर्क ऑपरेशंस होते हैं मतलब काम होते हैं, उनका एक स्ट्रीमलाइनिंग ऑफ वर्क ऑपरेशंस, किसके बाद क्या काम होना है, ठीक है। Ensuring adherence to safety standards, क्या क्या सेफ्टी होम रहने वाली है, ठीक है। शेड्यूलिंग ऑफ मेंटेनेंस, कब कब उसका मेंटेनेंस होता है। जस्ट लाइक इसका ऐसा समझ लो कि आपने एक बाइक ले ली है, repair and sterilization and labelling of instrument, मतलब ऐसा समझ लो जब आपने एक बाइक ले ली है, अब सपोज आने वाले टाइम पे शायद ऐसा हो भी जाए, आप गाड़ी ले लिया, आजकल हो भी रहा है, उसके बाद एक चिप रहेगी, ठीक है ना, और आपके मोबाइल से कनेक्ट कर दिया जाएगा, तो वो बोलेगा आपकी गाड़ी में ये दिक्कत है, आपकी गाड़ी को क्या है सर्विस की ज़रूरत है, आपकी गाड़ी में अब जैसे जो पार्ट डालेगा अपडेट करेगा वहाँ पर आपके पास आ जाएगा, आपकी गाड़ी में ये पार्ट नया अपडेट पड़ा है। तो सेम चीज़ यहाँ पर है, मेडिकल इक्विपमेंट मैनेजमेंट, जो इक्विपमेंट है उसकी सारी इंफॉर्मेशन इस सॉफ्टवेयर में रहती है। क्लियर है। इको ग्रीन सी स्क्वायर, ये क्या है? It is a pharmacy software for managing pharma retail chain business. जो रिटेल चेन बिजनेस होती है उनको मैनेजमेंट करने के लिए रहता है। The software is suitable for handling multi store operation, है ना। रिटेल चेन मतलब जब आपने देखा होगा pharmacy के बड़े बड़े शहरों में रिटेल चेन चल, चलती है, एक के ही नाम से, एक बड़ी फर्म के नाम से, इस नाम याद नहीं आ रहा मेरे को, कई सारी pharmacy खुली हुई होती है, चेन होती है पूरी एक, ठीक है। In terms of inventory, expiry, purchase, sale, ये सारा डाटा उसके अंदर आपका रहेगा, ठीक है। Users can maintain ledger, ledger maintain किया, लेजर समझते हो ना, एक बुक, कितना आया कितना गया कितना बचा, balance sheet, books related to accounting with the help of this software, ठीक है। मतलब सारी चीजें हो रही हैं, बस फर्क इतना है कि ये मेन क्या है, रिटेल चेन बिजनेस के पर्पज से, और चीजें सारी वही रहेंगी, अकाउंटिंग है, इन्वेंट्री है, ठीक है, सप्लायर पेमेंट है, जनरल वाउचर है, कस्टमर रिसिप्ट है, सारी चीजें रहेंगी, किसने खरीदा क्या लिया, सारी चीजें रहेंगी, ठीक है।
ओके, एक गो फ्रूगल के नाम से भी आता है, it manage inventory purchase, CRM, loyalty. देखो inventory purchase, CRM, loyalty and mobile app to automate store operation. तो 14 मैंने यहाँ बताए हैं, इसमें से कोई भी 6 7 8 नाम याद कर लोगे। कोई एक मेन फीचर इसका होता है, जैसे इसका एक मेन फीचर क्या है, रिटेल सेल बिजनेस, और बाकी सब कॉमन है। इसका क्या हो जाएगा एक, इसका तो खैर इन्वेंट्री वगैरह सब कॉमन है, जिनके कॉमन है उनके कॉमन याद कर लो, अकाउंटिंग, बिलिंग, रजिस्ट्रेशन, ठीक है, सीआरएम, उसके बाद क्या कहते हैं ये, आ, क्या कहते हैं, patient care, sale return, purchase return. भाई जो सेल हुई है और जो परचेज हुई है सारा डाटा रहेगा उसके अंदर। वो 8-10 पॉइंट लिख करके बस ये सॉफ्टवेयर का नाम लिख देने हैं कि ये सॉफ्टवेयर है, इन सब का कॉमन काम ये है, और जिस सॉफ्टवेयर का कोई अगर स्पेशल अलग सा कोई काम है तो वो जरूर उसके साथ मेंशन कर देना, खेल खत्म, ठीक है ना, क्लियर हो गया। ओके, तो ये लेक्चर अपना खत्म हो जाता है, ठीक है। और तुम सबको पता है करना क्या है, पढ़ना है, रिवाइज करना। बेटा मैं बार बार कह रहा हूं, बच्चे बहुत कहते हैं सर हम पढ़ तो लेते हैं, सर आपका लेक्चर समझ में आ जा रहा है लेकिन भूल जा रहे हैं। बेटा रिवीजन, बिना रिवीजन कुछ नहीं होगा, दुनिया की कोई ताकत नहीं बचा पाएगी अगर रिवीजन नहीं कर रहे हो। जो चीज़ आज पढ़ ली है, समझ में आ गई है, तो उसको एक बार शाम तक या कल तक रिवाइज कर लें, फिर 3 दिन बाद रिवाइज करें, फिर 5 दिन बाद रिवाइज करें, फिर 10 दिन बाद रिवाइज करें, ऑटोमेटिक सारी चीज़ें दिमाग में सेट हो जाएगी, ठीक है ना। बात बाकी नोट्स आप लोगों को प्रॉपर मिल ही रहे हैं, अच्छा लग रहा है मेरे को, बच्चों के बड़े अच्छे मैसेज आते हैं, कॉल करते हैं बच्चे कि सर आपके नोट्स से बहुत ज़्यादा हेल्प हो रही है, गुड, दैट इज गुड। मेरा भी यही मोटिव है कि आप लोगों की हेल्प हो ज़्यादा से ज़्यादा। नोट्स और लेक्चर बेटा फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसके लिए कोई कॉस्टिंग नहीं है, कोई पैसा नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है। <coughs> कोई प्रॉब्लम आती है तो मेरे को यहाँ कॉल करें। बात बाकी और अच्छी तैयारी करना चाहते हैं तो आप ऐप से जुड़ सकते हैं, ठीक है ना। और सबसे ज़रूरी चीज़, कुछ ना करते करें तो एक काम जरूर करना है, पढ़ना है और रिवाइज करना है, ठीक है ना। पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो और ऑल द बेस्ट।